तेरी पायल सी मधुर कोई आहट नहीं अब तू ही आखरी और कोई चाहत नहीं इन बातों को सुनाने के लिए एक हसीना होनी चाहिए तब तो आप कहेंगे और उन हसीना को पाने के लिए आज के जवाने में आपको सरकारी नोकरी होनी चाहिए क्योंकि सरकारी नोकरी के जैसा आज के जवाने में ना तो कोई फेरने स्क्रीम है और ना ही आप फिट बोडी हो सकता है कैसा भी हो सरकारी नोकरी हो बात बन जाती है हैंकि नहीं आप भी इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं हम इस चैनल पे एक नए आगास करने जा रहे हैं सिधा सिधा बातों में समझें तो हम अपने जो हमारा भी परिवार योटूब का बहुत छोटा है और जो भी है हमें ऐसा लग रहा है कि सभी को रिलेटीव हैं जो हैं जिसको जानते हैं बस इतना सा परिवार हैं तो इस को सफलता में बदलने के जितने भी प्रयास हैं उनको सुनने सुनने के लिए हम अपने प्लेटफॉर्म का प्रयोग करेंगे मतलब उनकी गाथा को हम लोग सुनेंगे अपने इस चैनल पर तो हम कोशिश करेंगे कि हर उन भाईों से मिल पाए भाई बहन कोई भी हो जिनसे क कि जुनोंने अपनी और सफलता को सफलता में बदला है क्योंकि अगर हम अपने आसपास के या को रिलेटिब को सेलेक्टेड होता देख पाएंगे वह भी इस चेतर से जिस चेतर में अभी हम लोग हैं तो कहीं न कहीं जो मोटिवेशन है जिसको कि आप दूसरे वीडियो के माध्यम से किसी तीसरे को देख करके मोटिवेट होते हैं तो उससे six times ज्यादा आप मोटिवेट हो पाएंगे यह personal calculation कोई exact calculation नहीं है मतलब कहीं न कहीं ज्यादा मोटिवेट फिल करेंगे इसकी तो security है तो हम क्या करेंगे हम उन सारे भाईयों से मिलेंगे और उनकी गाथा स सुनाएंगे आपको हाइदा मंद इसलिए बहुत जादा होगा क्योंकि आप देखते भी होंगे आप कोई भी महफिल में जाएं चाहे साधी का महफिल हो या कहीं भी जाएं लेकिन अगर अपनी वाली दिख जाए तो भाई का बात ही कुछ अलग हो जाता है एटेंशन भी बढ़ सकता है तो हम लोग नए वीडियो से सुरुवात करेंगे कल पहला वीडियो आएगा धन्यवाद